हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं विश्व। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Word डॉक्यूमेंट को XPS format में कैसे सेव करते हैं। तो देखिए, बहुत सिंपल है और बहुत ही आसान से स्टेप्स में समझेंगे। आज का ये वीडियो है सवाल के जवाब में। तो देखिए, XPS format में सेव करने के लिए हमको जाना है लेफ्ट हैंड साइड में ऊपर के रिबन में फाइल टैब पर, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद नीचे हमें एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। ये रहा एक्सपोर्ट का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद राइट साइड में आपको क्रिएट पीडीएफ और XPS का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, तो एक छोटा सा विंडो आपके सामने ओपन होगा। अब यहाँ पर हमें डिसाइड करना है कहाँ फाइल सेव करना चाहते हैं हम। तो मान लीजिए कि हम डेस्कटॉप पर करना चाहते हैं, तो हमने डेस्कटॉप यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फाइल का नाम कुछ रख दीजिए। तो मान लीजिए कि हम विश्व नाम जो है वो रख देते हैं। ठीक है, ये हमने विश्व नाम रख दिया। अब यहाँ पर देखिएगा save as save as type यहाँ पे पीडीएफ दिया हुआ है। इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए, ये रहा ड्रॉप डाउन, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से XPS डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नीचे पब्लिश पे क्लिक करते ही ये जो फाइल है वो XPS format में डेस्कटॉप पर सेव हो जाएगी। चलिए पब्लिश पे क्लिक कर देते हैं, ये हमने क्लिक कर दिया। अब ये फाइल जो है वो डेस्कटॉप पर सेव हो गई। मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। ठीक है, यहाँ से इसको मिनिमाइज करते हैं और ये देखिए, ये है हमारी वो फाइल। ठीक है, मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये देखिए ये XPS format में आ गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, XPS व्यूअर। ठीक है।